आप सभी कोई रामनाम कैसे आप लोग तो आप लोगों को पता है इंडिया के इलेक्टिविकल है इसको लेए गौर्वर्मेंट काफी बढ़ावा दे लोगों को कि भी खेद लो इनवाइवंट बचाने के लिए इसको लेके कही सारे स्कैम होए बहुत सारे जिसको लेके आपको जाना बहुत जोरी है आपको अलग बात है मगर जो company subsidy ले रही है उसके under में वो scam कह रही है subsidy लेने के लिए और जो scam कह रही है उसका लोग साब भोगतना बढ़ता है आपको मतलब हम जासे को जो अब तक क्योंकि अभी जो न्यूज आई है उसमें आया है कि गौर्णन नोटीस भीजा है सबको सारी कम्प्रीन नोटीस भीजा है सबको नोटीस भीजा है टेस्टिंग के लिए कि यहां हम आपके जित्ते भी विकल है उसो खोल खोले चेक करेंगे एक करके चेक करेंगे तो अगर आप लोग जाने कि क्या था और कंप्रीन के से स्काम करके एलक्टिव का सब्सीडिय के लिए के लिए वीडियो पूरी एंट्र देखना क्यों कि मैं आसी इंधिशन देलिश आता हूं वीडियो स्ट करने पहले आपको इपनी स्कीन को पूर लाड़ बरन दिख्राओ और सब्सक्राइब आला उ सफ्ते में मुया करा है मदलब अवेलेबल नगगर आजकल हो ये रहा है कि सफ्ते सफ्ता इलक्टिश स्कूट अब तो गर्में पलसी या में फेलओ हो हुरिये उप गोर्मेंट सब्सीधी इसलिए लाग की थी ताकि जित्तीव कंप्णी और मैक्सिम जो अपने पार्स है ल तो मज़े की बात यह है कि कम्पनिया जब टेस्टिंग लिए बेस्टी मोड उसके अंदर तो सारा चीज़ ठीक करती है जब कस्टमर के लिए बनाती हूं तो सारे पार्ट चाइना से इंपोर्ट के लगा दिए जैसे कि उनकी कोष्णिंग कमाई प्रफिट ज्यादा हुआ और गौर्मन के यह कह दिया कि हमने सारे मेडिन पार्ट यूज़के जैसे कि आपने टेस्टिंग बोला था तो इस अपसे सब्सक्राइब जादा बनती है और आपको बताता हूं कि यह जो घोटाला है यह गड़वर जमेला है यह गवर्मन की नजर में आया कैसे तो एक हिकाया इतरो आया था मतलब एक कंशी ने कंप्लेंड माई थी जो किते दो चार्ट अकाउंट है उन्होंने कंप्लेंड माई इसका जिता जाकता उधारन है कभी टूट रहा है कभी जल रहा है तो ऐसे में गवर्मन ने इसको सीरेसली लिया हमारी गटकरी जी ने उसका ऑडिट करें और पाया कि सच बात है कंपनी ऐसा करी दिए है सब्सक्री लेने के लिए और इन सब के बाद एक पॉलिटिस का जाएंगों बेचेंगे मार्केट करनते और इसके लिए उसने ने 35 क्रोड रुपय का सब्सक्री उठाली गवर्मेंट से और यह चीन के अकॉंड में ट्रांस्टर भी हुआ है ऐसे बात निये यह सारा ब्यूरा है अगर आपको आर्टे डालोगा आपको पता चल जाएगा ह जो अभी गवर्मेंट है उसका अंडर में इत्ता वड़ा घपला चल रहा है और जो सब्सक्री का पूरा मामला है मतलब बजट है वो दजाग क्रोड का है इसमें से लग बन लग आपका आपका आट जाग क्रोड का आसपास का इलेक्टिवीकल पर दिया जाता है जाता है य इसके लिए जिसने भी रीसेंड़ी इलेक्टिवीकल खरी दे थे उसका गौर्मेंट के जा रही है और इसको वहापस खरीद रही है उसके ले रही है और उनको बेज रही है अपने दो इंस्टूट के अंदर जो कि है A.R.A.I. और Center for Automative जो की मैनसरा के अंदर है वहाँ पर इसको खोल-खोले चेक किया गया है वहाँ पर देखा गया है कि इनके अंदर जोलत है सब्सेटी के लिए जोलत किया कंपनी में इन्होंने ऑफिशनल चेक किया अपनी रिपोर्ट बताई है तो अब मैं आपको थोड़ा बताता हूं कि गौर्मेंट ने ये आकरी सब्सेटी मोबिल्टी और इसके ठीक दो साल बात फेम वन सब्सेटी आई थी और थोड़े टाइम बात फेम टू भी आगे थी तो जो फेम वन सब्सेटी आई थी 2015 के अंदर जो के थी फास्टर अडॉप्शन एड इलक्सिटी मैनिस्ट्ट्रिंग इसके अंदर ये था कि एक एको कि दो आपको पैसे बचेंगे और दूसरा एको मुद्दा था कि भीया रोजगाव को बढ़ावा देना कि भीया मैनिस्ट्राची नहीं होगी तो लोगों को रोजगाय मिलेगा इंप्लाइम बढ़ेगी इससे जो एकोनोमिय शो अथानी मिलेगी चलने के लिए बगर हुआ लोगों ने इसका ही लूफुल निकाला और इसक्याम करना स्टाट कर दिया तो अब आप लोगों सोच रहे होगे कि गौर्मेंट इसके रिकार्डिंग किया क्या है पहला तो उसने किया कि जिसने खरीदा था उससे वापस खरीद लिए और टेस्टिंग किया है तो इसके ल इस से उपन आना चाहिए और इसके अंडर में आना चाहिए या इसके जो policy है या regulation हो बनाना चाहिए कि अगर पुर्जे जा आग पकड़ती है खुछ भी होता है तो company की जमेदार होना चाहिए customer कर रहे होगे कि ऊभॉर्मैन्ट में दो कि काुए यह नहीं कि कोई पर उल्ट का में पढ़ी हो तो अगर इसे यह कॉछी हो गया है क्या करते हैं कंपनी तो पल्ला जाड़ लए कि भी यूजर के गलती है जैसे कि अभी रिसेंट लिवा था संजीव जैन के साथ सस्पेंश टूल गया था क्लोनी कंद चलाने में और कंपनी नहीं कहते हैं अब तो देखने वली बात है कि जो दो बड़ी कंपनी आए इसके आउट है तो आप लोगो इंस्टागम में पूस सकते हो मैं आपके क्यारी को हंड़ी पूरी पूरी कोश्च करूँगा और अगर आप लोग चाहते हैं कि उस क्यारी पे डिटेल वीडियो बना दू तो ही में बता सकते हैं मैं अपनी इंप्रमेशन जुटा कि आपके लिए खूँ